नमस्कार, खबर दिन भर में आपका स्वागत है। मैं हूं साक्षी सभरवाल। आइए नजर डालते हैं अब तक की हर छोटी बड़ी खबर पर।
जम्मू कश्मीर सरकार ने भेड़ पालन के क्षेत्र में विकास के लिए न्यूजीलैंड के साथ एम ओ सी किया साइन। भेड़ उत्पादन से जुड़े किसानों की बेहतरी को किया जाएगा सुनिश्चित। जम्मू में पर्यटकों को लुभाने के लिए बागे बाहू में लाइट एंड साउंड शो का कल होगा आयोजन। उपराज्यपाल इस कार्यक्रम का करेंगे उद्घाटन। जम्मू कश्मीर में तीन दशमलव आठ रिक्टर के भूकंप के झटके किए गए महसूस, नहीं हुआ कोई जानी नुकसान। भूकंप का केंद्र गिलगित बल्तिस्तान बताया जा रहा। पिछले दो महीने में भारत विरोधी खबरें फैलाने वाले साठ सोशल मीडिया अकाउंट्स को किया गया ब्लॉक। केंद्र सरकार ने दी इस बारे में जानकारी। जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग कल वाहनों की आवाजाही के लिए रहेगा खुला। कल दोनों ओर से वाहनों की आवाजाही होगी। मेजर जनरल विक्रम सिंह ने संभाली अखनूर डिवीजन के नए जी ओ सी की कमान। पद संभालते ही शहीदों को दी सलामी, संभाली अहम जिम्मेदारी। जम्मू एयरपोर्ट से तीन श्रमिकों को किया गया गिरफ्तार। तीनों पर विमान की टिकट पर फोटो व नाम बदलने का आरोप। जम्मू कश्मीर के मेडिकल कॉलेजों में डॉक्टरों की निजी प्रैक्टिस पर लग सकती है रोक। मरीजों की देखभाल में सुधार के लिए उठाए जा रहे कदम। डी एच पोरा कुलगाम में तीन मेडिकल शॉप्स और लैब को किया गया सील। बिना उचित दस्तावेजों के चलाई जा रही थी ये मेडिकल शॉप्स। जे डी ए ने रूपनगर में पहले से रकम जमा करवाने वालों को प्लॉट का अलॉटमेंट रखा जारी। करीब अस्सी से ज्यादा लोगों को प्लॉट के कब्जे दिए जा चुके हैं। अपनी पार्टी द्वारा आयोजित समारोह में शामिल हुई कई युवतियां। पार्टी उपाध्यक्ष गुलाम हसन मीर सहित महिला विंग अध्यक्षा नम्रता शर्मा ने किया स्वागत। डिलिमिटेशन की रिपोर्ट पर भड़के अपनी पार्टी के उपाध्यक्ष गुलाम हसन मीर, कहा आम जनता को नहीं सिर्फ एक दल को लाभ देने के लिए बंद कमरे में बैठ बनाई गई report. Panthers party general secretary ने भीम सिंह की गैरहाजिरी में हुई बैठक पर जताया रोष, कहा उनकी अनुपस्थिति में फैसला लेना बेहद निंदनीय। बनिहाल रेलवे प्रशासन के खिलाफ निजी वाहन चालकों ने गुस्सा किया जाहिर, कहा बिना भुगतान किए कुछ चालक अपने वाहन खड़े कर रहे। डिप्टी मेयर पूर्णिमा शर्मा ने मुबारक मंडी हायर सेकेंडरी स्कूल का किया दौरा। प्रिंसिपल ने तमाम समस्याओं को किया उनके समक्ष उजागर।
अष्टांगु जलापूर्ति योजना ग्यारह साल में भी लोगों को पेयजल मुहैया करवाने में नाकाम, लोगों को गंदा पानी पीने को होना पड़ रहा मजबूर। स्वास्थ्य मंत्रालय ने विदेश से आने वाले यात्रियों के लिए नई गाइडलाइंस की जारी, चौदह फरवरी से भारत आने पर आर टी पी सी आर test की जरूरत नहीं। एल सी एम ए ने अवैध अतिक्रमण को लेकर जारी रखा अवैध अतिक्रमण हटाओ अभियान, इस दौरान चौदह अवैध ढांचों को किया गया ध्वस्त। गांदरबल हडूरा के लोगों ने उनकी जमीनों पर से मिट्टी चोरी करने वालों के विरुद्ध जताया रोष, कहा प्रशासन को अवगत करवाने के बाद भी नहीं हुई कोई कार्रवाई। बफलियाज के लोगों ने सी एम ओ पुंछ पर एम्बुलेंस देने पर उठाए सवाल, कहा सी एम ओ पुंछ ने हमारे क्षेत्र में ये सुविधा देने के बजाय फजलाबाद क्षेत्र को दी। सुनकोट की गुरुद्वारा मोहल्ला से जोगी मोड़ तक की हालत खस्ता, कच्ची सड़क पर वाहनों की आवाजाही चालकों के लिए बनी घातक। बहुजन समाज पार्टी ने डिलिमिटेशन ड्राफ्ट रिपोर्ट खारिज करने की की अपील, कहा बी जे पी के फायदे को ध्यान में रखते हुए तैयार की गई है रिपोर्ट। वोकेशनल ट्रेनर्स एसोसिएशन ने श्रीनगर में की नारेबाजी, जॉब पॉलिसी सहित वेतन बढ़ाने की कर रहे मांग। किश्तवाड़ पुलिस ने ग्यारह अवैध शराब की बोतलों सहित तस्कर को किया गिरफ्तार, आरोपी की पहचान सद्दाम हुसैन निवासी जनकपुर के रूप में हुई। जम्मू कश्मीर में सोमवार से फिर से छाएंगे बादल, न्यूनतम तापमान में होगा सुधार, अगले चौबीस घंटों तक मौसम खुश्क रहने की संभावना। माहौर में विभिन्न राजनीतिक दलों ने डिलिमिटेशन ड्राफ्ट रिपोर्ट पर उठाए सवाल, कहा भाजपा के पसंद के हिसाब से बनाया गया है इस रिपोर्ट को। रामबन में ऑल पार्टी मीटिंग में डिलिमिटेशन ड्राफ्ट रिपोर्ट पर आपत्ति की गई जाहिर, कहा ये रिपोर्ट नहीं है किसी को भी मंजूर। किश्तवाड़ में आंगनवाड़ी वर्कर्स ने अपनी मांगों को लेकर किया प्रदर्शन, कहा लंबे समय से वेतन बढ़ाने की मांग नहीं की जा रही पूरी। भाजपा एन ई एम व हेडक्वार्टर इंचार्ज प्रिया सेठी ने महिला कमीशन को मंजूरी मिलने पर जताया सरकार का आभार, कहा अब घरेलू हिंसा की शिकार महिलाओं के साथ होगा इंसाफ। Department of animal husbandry Doda ने जागरूकता कार्यक्रम किया आयोजित, डी डी सी चेयरपर्सन धनेंद्र सिंह मुख्य रूप से रहे उपस्थित।
इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
Jk update, update रहें हमारे साथ। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेसबुक पेज लाइक जरूर करें। For advertisement please contact seven zero five one zero nine one eight one one.